नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। नीतीश की सरकार सत्ता में आते ही मुश्किलों में आ गई। बिहार में nitish kumar जो ये कहते हैं कि nitish kumar को सीएम कुर्सी से कोई हटा नहीं सकता है, तो वही सीएम कुर्सी पर बैठने के बाद सवालों के घेरों में अपनी ही पार्टी और अपने ही गठबंधन के जरिए यहां पर खड़े हो जाते हैं। आपको बता दें कि जैसे ही nitish kumar की सरकार बन जाती है, आठ मंत्री यहां पर शपथ लेते हुए नजर आते हैं, जिसमें दो उप मुख्यमंत्री शामिल होते हैं और nitish kumar मुख्यमंत्री के तौर पर शामिल होते हैं। शपथ ले ली जाती है अट्ठाईस जनवरी को, लेकिन देखा जाता है कि कैबिनेट का विस्तार नहीं हो पाता है और nitish kumar पहली बार इतनी देरी कैबिनेट विस्तार में इस बार करते हुए नजर आ रहे हैं। जहां कैबिनेट में देरी हो रही है तो वहीं उप मुख्यमंत्री की नाराजगी nitish kumar के साथ और भी ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है। दो उप मुख्यमंत्री बिहार में मौजूद नजर आते हैं अभी एनडीए और jdu गठबंधन के साथ, वो है samrat chaudhary और vijay kumar sinha। और विजय कुमार की बात करें तो यहाँ पर वो तो सीधे तौर पर, अ, samrat chaudhary और साथ में मिला लें तो nitish kumar से हमेशा से खफा है, इनकी आपस में कभी बनी नहीं है। samrat chaudhary तो ये भी कहते हुए नजर आए थे कि यहाँ पर अपनी पगड़ी तब हटाएंगे जब nitish kumar को हटा लेंगे। तो आज वही samrat chaudhary फिर से nitish kumar को चुनौतियां देते हुए नजर आते हैं, क्योंकि आपको बता दें कि कैबिनेट सचिवालय की तरफ से यहाँ पर एक आधिकारिक तौर पर कार आवंटित की जाती है और यहाँ पर जो कार दी जाती है वो तेजस्वी यादव के काल में उप मुख्यमंत्री के तौर पर उन्हें दी गई थी। तो यहाँ पर जो क्या-, के-, कैबिनेट सचिवालय की तौर से आधिकारिक कारें दी जाती हैं उसे samrat chaudhary और vijay kumar sinha यहाँ पर नकारते हुए नजर आते हैं, इनकार कर देते हैं वो कार लेने से, क्योंकि उन्हें वे कार दी, यहाँ पर वो ये कहते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि उन्हें वे कारें दी गई थी। यहाँ पर तेजस्वी यादव को ये कारें दी गई थी जब महागठबंधन की सरकार थी, आरजेडी और jdu की सरकार थी तब दी गई थी, इसलिए वो इस बार मना करते हुए नजर आ रहे हैं कि वो कार यहाँ पर लेते हुए नजर नहीं आएंगे। तो ऐसे में nitish kumar और samrat chaudhary, vijay kumar sinha की आपस में बन नहीं रही और आपस में बन नहीं रही है तो क्या बनते बनते जो सरकार यहाँ पर बन गई, क्या अब यहाँ पर बिगड़ने के रूप में देखी जाएगी? क्या लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।